There is no cloud, it's just someone else computer. इस दुनिया में क्लाउड जैसी कोई चीज नहीं होती, बस वो किसी और का कंप्यूटर होता है जिसमें आप फाइल सेव कर रहे हो। <laughs> तो क्लाउड व्लाउड सब भूल जाओ, कुछ नहीं होता ये। सिक्योरिटी वाले लोग इसी चीज को याद रखते हैं। बट फिर भी आज मैं बात करने वाला हूं best online free cloud storage जिसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और कौन सा इस्तेमाल करना चाहिए कौन सा नहीं। Google Drive, Onedrive, Mega वेगा टेगा चेगा पेगा सब बात करने वाला हूं आज। सबसे पहले बात करते हैं Google Drive की। पंद्रह जीबी का फ्री स्पेस मिलता है आपको, गूगल की सिक्योरिटी मिलती है आपको। आप उसमें कोई भी फाइल स्टोर करिए, कुछ भी करिए, आपके डेस्कटॉप कंप्यूटर हो या आपका लैपटॉप हो या आपका मोबाइल फोन हो, सिंक्रोनाइजेशन बहुत अच्छी है, ऑटोमेटिक फाइल अपलोड की सपोर्ट मिलता है, आप डॉक्यूमेंट्स को स्कैन कर सकते हैं, सब कुछ बढ़िया है। लेकिन यहाँ पर जो, जो भी फाइल्स हैं उनको उनमें इंक्रिप्शन नहीं मिलते आपको, तो ये थोड़ा सा लैग करता है। इसको किस चीज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हो? कॉलेज प्रोडक्ट वगैरह, college project, sorry college product नहीं, कॉलेज प्रोजेक्ट, कोई फाइल, कोई इंपॉर्टेंट फाइल तो ऐसे सेव कर सकते हो। सिक्योरिटी ठीक ठाक है। और मैं इसको पर्सनल चीजें स्टोर करने के लिए रिकमेंड नहीं करता, क्योंकि यहां पर सिक्योरिटी किस चीज की है? गूगल की। जरूरी नहीं आपने टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लगा रखा हो, हालांकि गूगल की सिक्योरिटी बहुत अच्छी मानते हैं, बट फिर भी आपकी मिस्टेक से ही कॉम्प्रोमाइज हो सकता है। सो कोई भी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन आपको ऑनलाइन स्टोर करके रखनी नहीं चाहिए, पहली बात। पंद्रह जीबी का स्पेस बहुत अच्छा है, मोर देन इनफ है। आप अपने डेस्कटॉप कंप्यूटर में Google Drive इंस्टॉल कर सकते हैं और उसे as a normal hard disk इस्तेमाल कर सकते हैं। नॉर्मल एक ड्राइव मिल जाएगी आपको, वहां पर सेव कर सकते हैं। ये इस चीज के लिए अच्छा है कि जैसे अभी आपने कोई काम किया, कोई फाइल है, कोई वर्ड फाइल बनाई और उसे अपने Google Drive पे पेस्ट कर दिया, नॉर्मल इंटीग्रेशन बहुत अच्छा है इसका, और कहीं पे जाके आप उसे एक्सेस कर लिए, उस चीज के लिए बहुत बढ़िया है। दूसरा बात करते हैं Onedrive. तो यहां पर मैं Google Drive को अच्छे खासे नंबर दूंगा, लाइक पॉजिटिव, और उसका पर्पस भी बता दिया। Onedrive की बात करते हैं, यहां पर आपको ये माइक्रोसॉफ्ट का है और इसमें पांच जीबी आपको जो है स्टोरेज मिलता है। ध्यान दें कि जितने भी मैं बता रहा हूं ना, इन सबको अपग्रेड किया जा सकता है पैसे देकर, बट हम यहाँ फ्री की बात कर रहे हैं। Onedrive की बात करें तो यहां पर आपको मिलता है पांच जीबी का फ्री स्पेस। अब जो रेफर वगैरह करते हो तो उसमें आपको एक्स्ट्रा जीबी वगैरह जो भी मिलते होंगे मिलते होंगे, बहुत कम मिलता है, पांच जीबी मिलता है। लेकिन यहां पर एक बहुत अच्छी फैसिलिटी मिलती है, वो है सीक्रेट वॉल्ट इंक्रिप्शन। मतलब आप अपने Onedrive में ही एक सीक्रेट वॉल्ट, एक सीक्रेट सेक्शन बना सकते हैं जहां पर आप अपनी पर्सनल कॉन्फिडेंशियल डिटेल सेव करके उसे इंक्रिप्ट कर सकते हैं। वेरी नाइस। बट पांच जीबी की स्पेस थोड़ी सी कम है। ये किस चीज के लिए बढ़िया है फिर? अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह रखने के लिए। जैसे आप अपना कोई मार्कशीट वगैरह ये सब चीजें यहां रख सकते हो, वॉल्ट में इंक्रिप्ट करके रख सकते हो। थोड़ा सा ज्यादा सिक्योर है मेरी नजर में गूगल से, क्योंकि वहां पर आपको इंक्रिप्शन नहीं मिल रहा फाइल्स में, यहां पर मिल रहा है। आप सेकंड इंक्रिप्शन भी लगा सकते हैं और उसे वॉल्ट में सेव कर सक, सेव करके रख सकते हैं, ताकि आप कहीं भी कैसे भी उसको अपने फाइल्स को या डॉक्यूमेंट्स को, डीएल वगैरह है आपका या जो भी मार्कशीट वगैरह है उसे आप एक्सेस कर सको। ठीक है। और जो पर्सनल चीजें हैं वो मैं वैसे भी रिकमेंड नहीं करता क्लाउड पर स्टोरेज के लिए।
इसमें सिंक्रोनाइजेशन बहुत अच्छा है और ये बेस्ट काम करता है अगर आपके पास विंडोज का कंप्यूटर है तो, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट का है तो विंडोज के साथ इंटीग्रेशन बहुत बढ़िया है। अगर आप Onedrive डाल लेते हैं तो एग्जैक्टली ऐसे इस्तेमाल कर सकते हो जैसे किसी हार्ड डिस्क के पार्टीशन को इस्तेमाल कर सकते हो। हालांकि Google Drive में भी ये है, लेकिन विंडोज के कंप्यूटर के साथ तो Onedrive मक्खन चलता है, आप इसके, इसको इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें मैं रेटिंग इसको बहुत अच्छी खासी दूंगा, पॉजिटिव दूंगा, लेकिन डाउन साइड इसकी है कि इसमें स्टोरेज थोड़ा सा कम है। इसकी पॉजिटिव साइड में आप ये दूंगा कि इसमें सीक्रेट वॉल्ट मिलता है जिसमें इंक्रिप्टेड करके आप डेटा स्टोर कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं एक बहुत ही कुख्यात क्लाउड स्टोरेज सर्विस Mega के बारे में। <laughs> यार भैया इसके बारे में कुछ बुरा नहीं बोलना चाहता हूं, लोग इसको किस लिए इस्तेमाल करते हैं मैं ये भी नहीं बोलना चाहता हूं। 20 जीबी का स्टोरेज मिलता है और पर रेफरल पर आपकी अचीवमेंट 5 जीबी एक्स्ट्रा मिलता है। जैसे मोबाइल नंबर वेरीफाई करते हो तो 5 जीबी ये लोग एक्स्ट्रा दे देते हैं, तो टोटल 25 जीबी हो जाता है। फिर और कुछ रेफर वगैरह कर देते हो तो ऐसे करके बहुत स्टोरेज आप गेन कर सकते हो। सबसे ज्यादा स्टोरेज मिलता है इसमें, लेकिन इसकी एक डाउन साइड भी है। आप अगर Mega चलाते हो और इसमें अपने फाइल जो स्टोर करके रखते हो 20 जीबी, वो अगर आप रखना चाहते हो उसमें, तो आपको एक सेट इंटरवल पर इनकी सर्विस को यूज करते रहना पड़ेगा। अगर आप यूज नहीं करेंगे तो ये शायद एक्सपायर कर देते हैं अकाउंट को और आपकी फाइल्स चली जाती है। मतलब फाइल्स को लॉन्ग रन में स्टोर करने के लिए मैं Mega को रिकमेंड नहीं करूंगा। सिक्योरिटी की बात करें तो यहां पर आपको की मिलता है, इंक्रिप्शन मिलता है, आप की जो अपनी लोकली भी स्टोर करके रख सकते हैं, which is very nice. But personal data को मैं रिकमेंड नहीं करता इसमें स्टोर करने के लिए। इसमें क्या स्टोर कर सकते हो, कोई मूवी बनाई है या कुछ भी मूवी है, या ऐसे ही कोई ट्रैवल कर रहे हो तो पहाड़ों की बहुत अच्छी फुटेज वगैरह कुछ ऐसे ली है, साइज ज्यादा है, आप स्टोर कर सकते हो। आपके डॉक्यूमेंट, स्कूल की मार्कशीट वगैरह Mega पे स्टोर मैं आपको करना रिकमेंड नहीं करता मेरे दोस्त। इसका तो ओरिजिन भी बड़ी कौन सी उनसी कंट्री से है, तो मैं वो तो बिल्कुल ट्रस्ट करता नहीं उस पर। ठीक है, ज्यादा स्टोरेज है बट इसका जो ट्रस्ट फैक्टर है और जो इसका रिलायबिलिटी है वहां ये मार खा जाता है। तो मेरी नजर में इसको इतनी अच्छी रेटिंग नहीं है, बट इसका क्या एप्लीकेशन, क्या यूज हो सकता है वो मैंने आपको बता दिया। अब बढ़ते हैं अगली क्लाउड स्टोरेज सर्विस पर। अब मैं बात करूंगा ड्रॉप बॉक्स की। यार पहले बहुत पॉपुलर था ड्रॉप बॉक्स, लेकिन अभी इसको कोई ज्यादा इस्तेमाल करता नहीं है। यहां पर आप क्या कर सकते हो, अपने डॉक्यूमेंट वगैरह डाल के शेयर कर सकते हो, स्टोर कर सकते हो। दो जीबी का स्पेस मिलता है, दो जीबी, अबे दो जीबी में आजकल होता क्या है। तो मैं तो रिकमेंड नहीं करता ड्रॉप बॉक्स को इस्तेमाल करना। हालांकि अब भी लोग बहुत इस्तेमाल करते हैं और थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्पेस और चाहिए, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फाइल डालने के लिए तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बट ड्रॉप बॉक्स मैं आपको रिकमेंड करता नहीं हूँ भाई। सीधा आगे बढ़ते हैं, इसमें मुझे कुछ खास मिला नहीं। इसमें फाइल रिवर्जनिंग की बात करें तो 30 दिन की है, मतलब अगर आप फाइल को किसी को ऑनलाइन एडिट करके बदलते हो तो उसका पुराना वाला वर्जन भी अवेलेबल होता है। ये सर्विस तो ये जो फीचर है ये ऑलमोस्ट सभी क्लाउड स्टोरेज में मिल जाती है, इसमें भी मिलती है, नथिंग स्पेशल।
आगे बढ़ते हैं। अगली सर्विस है मीडिया फायर, जिसमें 10 जीबी का फ्री स्पेस मिलता है और पर रेफरल पर अचीवमेंट आपको फिर वो 50 जीबी तक आप उसे पहुंचा सकते हो। पेड वाले भी हैं, उसमें बहुत टीबी टेराबाइट में मिलता है, बट फ्री की बात कर रहे हैं तो ये जो है ये फाइल शेयरिंग के लिए बहुत अच्छा है। रिज्यूम सपोर्टेड जो लिंक मिलता है ना वो, उसके तो क्या कहने। तो मीडिया फायर में आप पर्सनल डेटा में स्टोर करना रिकमेंड नहीं करूंगा, मार्कशीट वगैरह कुछ स्टोर करना नहीं, अपना मोबाइल का डेटा कुछ नहीं, कुछ कुछ नहीं। अगर कोई ऐसी चीज़ है जिसे शेयर करना है बस लोगों के साथ, उस चीज़ के लिए मीडिया फायर बहुत अच्छा है। जैसे कुछ अपलोड करना है लोगों को, बहुत सारे लोगों को डाउनलोड करना है, कुछ भी हो सकता है वो, तो उसे आप डाल दीजिए, उसमें जो लिंक मिलता है वो दे दीजिए और दुनिया भर के लोग उसे डाउनलोड कर सकते हैं। बैंडविड्थ की कोई कमी नहीं है। हाँ, इसमें रेगुलेशन और स्ट्रिक्ट बहुत ज़्यादा है, ये कॉपीराइट से रिलेटेड कह लो, इनके इनके अलग पॉलिसी है। तो अगर आप कॉपीराइट मटेरियल, कोई कॉपीराइटेड मटेरियल डाल रहे हो मीडिया फायर में, तो वो आपकी फाइल को ब्लॉक कर देगा और इसके लिए ये सर्विस बिल्कुल भी सही नहीं है। हालांकि मैं तो कॉपीराइट प्रोटेक्टेड मटेरियल को डिस्ट्रीब्यूट करने के उस पक्ष में हूं नहीं, लेकिन फिर भी ये इसकी डाउन साइड है। इसका मतलब ये है कि जो भी फाइल आप डाल रहे हो वो ये कंपनी देख रही है। अब किसी भी कंपनी को कैसे पता चले कि भाई हमारी क्लाउड स्टोरेज में किसी की कॉपीराइट प्रोटेक्टेड मटेरियल है, तभी पता चलेगा ना जब वो चेक करेगी। चेक करेगी? <laughs> अबे तो हमने कोई पर्सनल चीज डाली हुई तो वो चेक करेगी, ये सही बात नहीं है। इसीलिए मैंने कहा कि मीडिया फायर में पर्सनल फाइल बिल्कुल मत डाल देना। अगर आप मीडिया फायर नाम की सर्विस में अपने पर्सनल चीजें डाल रहे हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। आजकल तो वैसे भी डेटा वेटा का ही जमाना है, तो normal file sharing, URL sharing के लिए आप यूज कर सकते हो मीडिया फायर को, पर्सनल उसके लिए मत करना। अगली चीज है एप्पल क्लाउड। एप्पल क्लाउड, ओ एप्पल के डिवाइसेस आईफोन में तो बाय डिफॉल्ट मिलता है, तो ये आपको रजिस्टर करना ही पड़ता है। इसमें पांच जीबी का free cloud storage मिलता है और बहुत ही बेटर तरीके से काम करता है अगर आपके पास एप्पल डिवाइस है। अगर एप्पल का आईफोन है ना तो भाई आपको आई क्लाउड इस्तेमाल कर लेना चाहिए। मैं बता क्यों, क्योंकि अगर आपका फोन टूट गया, कुछ भी हो गया, तो आपको क्लाउड बैकअप मिल जाता है और ये इतना अच्छा बैकअप है आपके कॉन्टैक्ट। मैं जब पहली बार आईफोन लिया था मैं तो खुश हो गया, मेरे को पता चला कि भाई जो फोटो मैं ले रहा हूं ना ये आई क्लाउड में भी जाएगा, तो अगर मेरे फोन को कुछ हो जाता है तो आई क्लाउड मेरा सारा डेटा रहता है। मैंने अपने फोन को फॉर्मेट मार के दोबारा रीसेट कर लिया और वही वही आईडी डाल दी ना, तो सारा वापस आ जाता है, फोटो वापस आ जाते हैं। नया आईफोन ले रहे हैं, पुराने आईफोन का यूजर नेम और पासवर्ड डाला आई क्लाउड का, थोड़ी देर छोड़ दिया, एग्जैक्टली वैसा हो जाता है जैसे पुराना आईफोन था। वॉलपेपर तक मिल जाता है, सारे फाइल्स, गैलरी वैलरी सब, कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट सब सब मिल जाता है, ऐप वगैरह सब। ऐसा लगता है वही डिवाइस उठ के रख दिया है। तो ये बहुत कमाल की चीज है। हालांकि थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो सकता है, दो सौ तीन सौ रुपये कुछ देने पड़ते हैं, फिर वो टेराबाइट के स्पेस इन दो सौ जीबी मिलता है, फिर शायद सौ जीबी मिलता है, दो सौ जीबी मिलता है, ऐसे मिलता है। थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, बट फ्री के हिसाब से पांच जीबी देखा जाए तो इट्स वेरी नाइस. सिक्योरिटी की बात करें तो बहुत सारे केस आए हैं ऐसे कि सेलिब्रिटी के आई क्लाउड अकाउंट लीक हो गए हैं, जिसमें उनके पर्सनल जो फोटोज हैं वो लीक हो गए। ऐसे नहीं होता, एप्पल की सिक्योरिटी बहुत अच्छी है, वो लोगों के मिस्टेक की वजह से होता है। जब आप पासवर्ड आप किसी को खुद दे ही दोगे जब किसी फालतू फिशिंग पेज पर क्लिक करके अपना पासवर्ड डाल ही दोगे तो फिर इसमें एप्पल की कोई गलती नहीं है ना भाई, फिर तो आपकी गलती है। सिक्योरिटी के मामले में ठीक है, बट एक वाइज इंसान होना चाहिए। क्लाउड स्टोरेज कर, क्लाउड स्टोरेज इस्तेमाल करने पर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है, कुछ दिमाग भी लगाना पड़ता है। ऐसी नहीं है कि भैया ऐसे सोच रहे हो जैसे क्लाउड है तो आपका घर की चीज है, कुछ भी स्टोर कर लो। क्लाउड पे स्टोर करना मतलब किसी और के कंप्यूटर पर आप कुछ स्टोर कर रहे हो। इनक्रिप्टेड रह के करोगे तो ज़्यादा सिक्योर रहोगे, प्लेन ऐसे ही कर दोगे तो और ट्रस्टेड चीज़ नहीं है तो फिर ये रिस्क वाली बात है। तो same goes with Apple storage as well. अब मैं बात करता हूं ऐसी कौन सी सर्विस जो आपको इस्तेमाल नहीं करनी, मैं बिल्कुल नहीं करनी भैया, कोई भी फाइल नहीं डालनी। इसका नाम है बाइडू। बाइडू बाइडू नाम की जो सर्विस है वो इस्तेमाल नहीं करनी आपको। येंडेक्स डिस्क आपको इस्तेमाल करनी। ये जो बाइडू है ना, और ये और भी यूसी डिस्क और पता नहीं कौन से कौन से हैं, ये सब चाइनीज है। ओहो, मतलब डेटा स्टोर कर रहे हो चाइना के क्लाउड में। यहां दुनिया बावली हुई पड़ी है, <laughs> यहां पर ऐपें बैन हो रही हैं कि चाइना लोग कलेक्ट कर रहे हैं, तो चाइना कलेक्ट कर रहे हैं तो इसलिए चाइनीज ऐप बैन हो रही है भारत में। आप अपना डेटा जाके चाइनीज को दे रहे हो, बोले ए सुन तू आया नहीं रे, ले मेरा डेटा ले जा चाइना। तो भैया चाइना का तो कुछ नहीं करना। और रशिया का तो मैं एक बार यांडेक्स नाम की जो डिस्क है वो तो मैं एक बार रिकमेंड कर भी दूं, चलो कुछ है नहीं तो ठीक है, चाइना की तो मैं बिल्कुल नहीं करूंगा। <laughs> तो यहां पर मैंने जो फेमस फेमस जो क्लाउड स्टोरेज सर्विसेज हैं उनको रैंक कर दिया और उनका क्या पर्पस हो सकता है, क्या सिक्योरिटी है, वो आपको बता दी। आप और चाहते हो कि ऑन ऑनलाइन सर्विसेज, सॉफ्टवेयर्स और इन सब चीज़ों को मैं रैंक करूं, इनके बारे में बात करूं कि इनका क्या बेस्ट एप्लीकेशन हो सकते हैं, तो मुझे ज़रूर बताना, अपन सीरीज बना देगा। <laughs> तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को प्रेस करना। Thank you so much and good bye.